नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग जो एनालिसिस करेंगे ये एक बच्चे के पाम है जिनके एज है 15 और इनके माता पिता ने इनके पाम भेजे हैं आगे की फ्यूचर के बारे में जानने के लिए, और पढ़ाई में अभी मन नहीं लग रहा है बच्चे का तो उसके लिए क्या करना है और किस तरीके से इनकी ज़िंदगी आगे बढ़ेगी, फ्यूचर में क्या हमें देखने को मिलती है, ये सब जानने के लिए। तो शुरुआत करते हैं हम लोग पाम की पैटर्न की बात करेंगे, पाम की बनावट की बात करेंगे। तो ये पाम हम लोग एक बड़ी साइज़ की रेक्टेंगुलर शेप की पाम दिखेगी। पाम में अभी से ही मांस काफ़ी अच्छी हुई आ रही है, तो काफ़ी हेल्दी पाम है। तो इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि ये जो इंसान बनेंगे आगे चल के, ये मेंटल कामकाज करेंगे, ज़्यादा भागदौड़ वाली या फिजिकल मेहनत वाली कामकाज नहीं करेंगे। जो कभी कामकाज करेंगे बैठे बैठे एक ही जगह पे मेंटल या दिमाग लगा के जो सारे कामकाज किया जा सकता है उसी तरीके का कामकाज कर पाएंगे। पाम की साइज़ बड़ी है तो इन फ्यूचर क्या होगी, ये काफ़ी मेहनती भी होंगे, दिमाग से लिए गए हुए काम में भी ये लंबे समय तक मेहनत करेंगे और ज़िंदगी में सक्सेस अचीव करेंगे। फिंगर्स की अगर बात करेंगे तो ओवरऑल जो सारे फिंगर्स है वो वाइड ओपन है, मतलब बहुत ही ज़्यादा फैला हुआ फिंगर्स है। यहाँ से हमें क्लियर पता चलेगा। तो जब आ, फिंगर हम लोगों को नॉर्मली हम लोग पाम रखते हैं और ये पाम में हर एक माउंट के बीच में, फिंगर के बीच में आपको जो गैप है वो बहुत ज़्यादा दिखे, तो ऐसे लोग फ्री थिंकर होते हैं। ऐसे लोगों की सोच में कोई कॉम्प्लेक्स ये या इस तरीके का नहीं रहते हैं कि एक ही तरीके का सोच। जनरली इंसानों में क्या होती है कि वो एक ही तरीके का सोचता है। ये अक्सर हम लोग समझ पाते हैं जब हम लोग पॉलिटिकली सोचते हैं। कोई भी इंसान जिस पॉलिटिकल पार्टी को बिलीव करता है या मानता है, बस उसकी बुराई कभी भी वो नहीं देख पाएगा और जो अपोजिशन पार्टी है उसका कभी अच्छा ही नहीं देख पाएगा। जिन लोगों की इस तरीके का पाम हो ना, फिंगर चारे चारों तरफ से फैला हुआ हो, इस तरीके का ये प्रॉब्लम इन लोगों में नहीं आती है। ये लोग फ्री थिंकर होते हैं, ये एकदम बीच में रह के सोच सकते हैं, मिडिल में रह के एकदम किसी भी तरफ बायस ना होके सोच सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी इंडिकेशन हमें पाम में देखने को मिल रही है। थंब काफ़ी लंबी थंब है, थंब काफ़ी लंबी है, जिनके कारण ये लोगों को इन्फ्लुएंस बहुत बेहतरीन तरीके से कर पाएंगे। इनमें लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहेगी। और थंब जो है मोटी है, देखिए रेक्टेंगुलर शेप पाम है, उसमें थंब जनरली हम लोग देखते हैं पतले होते हैं, लेकिन ये थंब जो है काफ़ी मोटी है। पंद्रह साल के बच्चे हैं और अभी भी काफ़ी मोटी थंब है। तो ये डोमिनेट करेंगे, ये डोमिनेंसी दिखाना पसंद करेंगे दोस्तों के बीच में। वो अभी से शायद आ, इनको पंद्रह साल हो चुकी है तो घर में होगा, स्कूल में होगा, दोस्तों के बीच में होगा। ये जो कैरेक्टरिटीज़ है ये देखने को मिल जाएगा कि ये डोमिनेट करना चाहता है, डोमिनेट करना पसंद करता है ये इंसान, ये बच्चा। फिंगर थोड़ा क्रॉक भी है, मतलब पीछे बेंड भी है थंब, तो फ्लेक्सिबल भी रहेगा। कहीं पे किसी भी जगह पे ढलने की बात हो, किसी भी तरीके का कामकाज की बात हो, वो ढल जाएगा। मतलब लोग अगर इनके ऊपर प्रेशर क्रिएट करेंगे और कहेंगे कि ये आपको करना है तो ये कर लेगा।
बीच में जॉब की फॉर्मेशन है, बहुत अच्छी साइन है, आगे चल के पैसे भी कमाएंगे खूब और पैसे जोड़ भी पाएंगे। विल और लॉजिक को देखेंगे तो लॉजिक पार्ट हमें कमज़ोर और विल पावर जो है ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। तो लॉजिक पार्ट कमज़ोर है मतलब प्लानिंग करने की क्षमता और लीडरशिप देने की क्षमता में थोड़ी प्रॉब्लम रहेगी, और विल पावर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो ये दिखाती है कि दूसरे का ऑर्डर ही अच्छी तरीके से फॉलो कर पाएगा, ना ही के खुद ऑर्डर देके दूसरों से काम उतनी बेहतर तरीके से करवा पाएगा। तो पाम तो है रेक्टेंगुलर शेप, उसमें अगर विल पावर स्ट्रॉन्ग दिखे तो मान लीजिए कि ये इंसान आगे चल के मीडियम रेंज के लेवल पे ही काम करेगा, बहुत बड़ी सीनियर पोजीशन में ये इंसान आगे चल के काम नहीं कर पाएगा। क्योंकि अगर आप रेक्टेंगुलर शेप के पाम में हैं तो आपका दिमाग का काम या मेंटल काम आपको करना चाहिए, और मेंटल काम में तभी आप टॉप लेवल तक या बड़े पोजीशन में पहुंच सकते हैं जब आप प्लानिंग के काम में मास्टर हो और लीडरशिप देने में मास्टर हो, जो यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। ये थिंकर तो होंगे, मेंटल काम करेंगे, लेकिन दूसरों से ऑर्डर लेके काम करेंगे। तो दूसरों से ऑर्डर लेके अगर आपको मेंटल काम करना है तो बड़ी पोजीशन में ये हो नहीं सकती है, मीडियम पोजीशन तक ये आगे चल के करियर में पहुंच सकेंगे। इंडेक्स फिंगर क्रॉक है, लीडरशिप क्वालिटी यहाँ पे हमें अच्छी खासी देखने को मिल रही है। ये फिंगर भी काफ़ी गैप है, वाइट गैप है, जिनके कारण भी लीडरशिप क्वालिटी रहेगी। बात करेंगे हम लोग माउंट्स की, और बीच में यहाँ पे देखेंगे तो फिंगर के बीच में हमें ये जो सारे जॉब की फॉर्मेशन बन रही है सारे फिंगर में है। तो ये इंसान क्या करती है, जिन लोगों के भी इस तरीके का होती है, ये लोग शॉर्ट वेंचर में या जैसे कि हो गया आपका शेयर मार्केट हो गया, और जो सारे हैं जहाँ पे बहुत ही इजीली इनकम हो जाती है, बहुत रिस्क लेके इनकम होती है, उस तरीके का कामकाज में आगे चल के ऐसे लोग अच्छे खासे पैसे कमा लेते हैं, जिसका एक इंडिकेशन यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। आगे चल के अगर इनका इंटरेस्ट बनती है इस फील्ड में तो मेरी राय रहेगी इनको उस रास्ते पे जान जाने देना चाहिए, क्योंकि जो चांसेस है काफ़ी हाई है सक्सेस होने के लिए। माउंट की बात करेंगे और हम लोग देखेंगे इस पाम को। तो माउंट जो है ना, अपर माउंट सारे पॉजिटिव आ चुकी है। इसी एज के करीब देखेंगे तो जगह बहुत बड़ी मिल रही है, तो सक्सेस तो हाई मिलेगा, पैसे भी खूब रहेगा। हर एक माउंट जो है पॉजिटिव है, नेगेटिव कोई भी माउंट में हमें कुछ भी देखने को नहीं मिल रही है। अभी एज कम है, लेकिन फिर भी मैं कह देता हूँ कि मरकरी माउंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बड़ी जगह ले रही है, सन की माउंट की तरफ जा रही है, और यही से हमें देखने को मिल रही है कि इनकी छोटी फिंगर जो है क्रॉक है। तो ये जो बच्चा है क्विक लर्नर है, ऐसा नहीं कि इसे समझ में नहीं आता है पढ़ाई, इसे अच्छी नहीं लगती है पढ़ाई, इसे समझ में नहीं आती है ऐसा नहीं है, जो चीज़ समझ में आती है वो बहुत जल्दी और क्विकली सीख लेगा। इसकी दिमाग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि जो बच्चा है ये पढ़ाई में कमज़ोर है। पढ़ाई में कमज़ोर नहीं है, पढ़ाई इसे अच्छी नहीं लगती है इसलिए करता नहीं है, क्योंकि छोटी फिंगर क्रॉक है तो क्विक लर्नर होगा और जो भी काम इसे अच्छा लगेगा उस काम में बहुत जल्दी ये एक्सपर्ट भी बन जाएगा।
तो ये खूबियाँ हमें देखने को मिल रही है इसकी छोटी फिंगर से। तो जो भी चीज़ इसे अच्छे लगे और वो प्रैक्टिकली आगे चल के बेनिफिशियल भी हो इसके लिए, वो सारी चीज़ इसको कर, करने देना चाहिए। अगर किसी स्पोर्ट्स में एक्टिविटी इसको अच्छी लगती है तो स्पोर्ट्स में देना चाहिए। अगर इसको और कोई फील्ड में अच्छी लगती हो कोई चीज़, जैसे कि इसकी वेनस माउंट कभी प्रोमिनेंट देखने को मिल रही कोई, अगर आर्ट के प्रति कुछ ऐसा है, क्रिएटिविटी लेवल भी हाई रहेगी, मून माउंट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ये सब कुछ देख के जो भी चीज़ इस, इसको साइड में अगर कुछ सिखाया जाए तो बेहतर रहेगा, जो इसका इंटरेस्ट भी हो और आगे चल के करियर के लिए भी इनको फ़ायदा मिलता हुआ दिखे। ये सारी चीज़ पेरेंट्स को ज़रूर देखनी चाहिए। सन माउंट अभी स्ट्रॉन्ग है, सन की यहाँ पे कुछ साइन वगैरह बन रही है, अभी तक प्रोमिनेंट नहीं है, तो एनालिसिस हम लोग नहीं करेंगे। सैटर्न माउंट भी दबी होनी चाहिए, दबी है, खड़ी लाइन अभी से आ रही है, तो पैसे की भी दिक्कत आगे चल के आएगी नहीं। जुपिटर माउंट काफ़ी बड़ी है, तो सेटिस्फाइड करियर रहेगी। फेथ लाइन की एंडिंग पार्ट भी अभी से जुपिटर की तरफ जा रही है, ये भी दिखाती है कि सेटिस्फाइड करियर रहेगी। जो भी करियर में ये काम काज करेंगे उसमें ये काफ़ी सेटिस्फाई भी होंगे। ठीक है, अगर ऐसा काम करता है ना ये आगे चल के जहाँ पे प्रैक्टिकल काम ज़्यादा करना पड़े, मतलब जैसे कि हम लोग थाम में देख चुके हैं ना कि विल पावर इसकी ज़्यादा बड़ी है, तो ऐसा अगर कोई ये प्रोफेशन में जाता है, जॉब में या बिजनेस में नहीं, जहाँ पे प्रैक्टिकल काम ज़्यादा करना पड़ता है, जैसे कि खेल कूद हो गया, आपका स्पोर्ट्स लाइन तो अभी तक आया नहीं है, तो इस तरह का किसी भी तरीके का अगर स्पोर्ट्स का भी एक्टिविटी करेगा जहाँ पे फिजिकल लेबर ज़्यादा देनी पड़ेगी, प्लानिंग की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, एग्जीक्यूशन की ही ज़्यादा ज़रूरत होगी, तो इसकी करियर बहुत बड़ी ऊपर तक जा सकती है, क्योंकि जो फेथ लाइन की एंडिंग पार्ट है सैटर्न माउंट की ओर, वो जुपिटर माउंट की तरफ जा रही है, तो ये काफ़ी पॉजिटिव है। मंगल माउंट कमज़ोर है, ठीक है ना, दोनों के दोनों मंगल माउंट देखेंगे तो जगह कम मिल रही है। तो मंगल माउंट कमज़ोर होना मतलब ज़िंदगी में एग्रेशन बहुत ज़्यादा नहीं रहती है, एनर्जी लेवल कम रहती है, कुछ भी चीज़ करो उसके लिए एनर्जी लेवल कम रह जाती है, इम्यून पावर कम हो जाती है ऐसी इंसानों के, ठीक है, एनर्जी लेवल कम हो, होना, इम्यून पावर कम होना, ये अच्छी बात नहीं होती है। तो ऐसे लोगों को आउटडोर स्पोर्ट्स या एक्सरसाइज में ज़रूर देनी चाहिए, ठीक है। रेड कोरल इनके लिए अच्छी रेमेडी रहेगी। अगर मंगल इनके Horoscope में आठवें घर में, बारहवें घर में ना हो और आठवें और बारहवें और छः घर के मालिक ना हो, मंगल अगर ना हो, तो इनको रेड कोरल ज़रूर देनी चाहिए, जो इनके लिए बेनिफिशियल रहेगा। बात करेंगे वेनस माउंट की, तो ठीक ठाक वेनस माउंट हमें देखने को मिल रही है। लग्जरी लाइन बहुत ज़्यादा है, इतनी कम उम्र में लग्जरी लाइन, अभी के बच्चे में यही मेन प्रॉब्लम आ जाती है। दो चीज़, एक तो लग्जरी लाइन और दूसरी एडिक्शन लाइन। तो लग्जरी लाइन काफ़ी भरमार है, इतनी ज़्यादा होनी नहीं चाहिए, इससे बच्चे जो है लेज़ी बन जाते हैं।
तो आउटडोर भेजिए, एक्सरसाइज कराइए, स्पोर्ट्स में भेजिए, नहीं तो प्रॉब्लम आ जाएगी। खड़ी लाइन बहुत सारी है, प्रोमिनेंट है, तो मेहनत करेगा तो फल उनको बहुत अच्छी मिलेगी। थोड़ी सी मेहनत से ही इनको अच्छी फल मिलेगा। अभी इस एज में क्या फल मिलेगा? पढ़ाई में, खेलकूद में, जहाँ पे भी ये थोड़ी सी भी मेहनत करेगा वहाँ पे इनको अच्छी सक्सेस मिलता हुआ दिखेगा। चंद्रमा माउंट बहुत ही बड़ी स्ट्रॉन्ग चंद्रमा माउंट है, बहुत ही बड़ी स्ट्रॉन्ग चंद्रमा माउंट है। हाई इमेजिनेशन पावर रहेगी, हाई क्रिएटिविटी लेवल रहेगा इनका। तो क्रिएटिव कोई काम काज अगर सीखेंगे या उसमें अगर इंटरेस्ट है तो ज़रूर देनी चाहिए, उसमें इनको ज़बरदस्त सक्सेस मिलेगा। यहाँ पे क्रॉस की साइन बन रही है तो पानी से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है, विदेश में जाके दिक्कत आने के चांसेस हमें देखने को मिल रही है। ठीक है, ये सब कुछ देखने को मिल रही है। बात करते हैं मेन लाइंस की। मेन लाइंस में कुछ प्रॉब्लम दिक्कत है। हार्ट लाइन की बात करें, जॉब की फॉर्मेशन से शुरू हो रही है तो ये अच्छी पॉइंट नहीं है। हार्ट रिलेटेड डिजीज़ होना, फैमिली में कोई डिजीज़ है तो उसका खतरा रहना, ये सब कुछ हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पे देखेंगे हार्ट लाइन की एंडिंग पार्ट ठीक ठाक है, कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कुछ है नहीं। और अगर हम लोग देखेंगे माइंड लाइन देखेंगे तो दोनों ही पाम में देखेंगे तो माइंड लाइन जो है ना इनके काफ़ी लंबी है। ये लेफ्ट पाम है, ये राइट पाम है, दोनों ही पाम में माइंड लाइन जो है काफ़ी ज़बरदस्त लंबी है। तो इनको जो होगा ज़िंदगी में वो होगा, अगर जॉब करेंगे तो ज़रूर गवर्नमेंट जॉब, और कोई जॉब के लिए कोशिश भी मत करिएगा। गवर्नमेंट जॉब की जो पढ़ाई है वो सब कुछ कराते रहिएगा अगर ये जॉब के लिए जाते हैं तो, नहीं तो प्रोफेशन बिजनेस तो बिल्कुल नहीं। अगर फैमिली बिजनेस है तो फैमिली बिजनेस, अगर फैमिली बिजनेस नहीं है तो फैमिली बिजनेस भी नहीं, और प्राइवेट जॉब भी नहीं। क्यों प्राइवेट जॉब नहीं मैं बाद में बताता हूँ, लेकिन प्राइवेट जॉब भी नहीं और बिजनेस भी नहीं। आइदर प्रोफेशन में जाएगा जो इसका इंटरेस्ट रहेगा, अगर उस तरीके का कोई इंटरेस्ट इनमें है तो प्रोफेशन में सक्सेस अचीव करेगा, या फिर गवर्नमेंट जॉब ये पा लेगा बहुत ही आसानी से, क्योंकि माइंड लाइन इनकी काफ़ी सपोर्टिव है। ठीक है, माइंड लाइन में कोई बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं है, बस माइंड लाइन लंबी है, माइंड लाइन की एक ब्रांच निकल के जा रही है मरकरी की तरफ, तो बिजनेस करने की इनकी इच्छा रहेगी, लेकिन उसमें सक्सेस बहुत अच्छा नहीं मिलेगा क्योंकि बहुत लंबा स्ट्रगल रहेगा और लंबा स्ट्रगल के बाद इनको सक्सेस मिलेगा, तो उतनी देर तक शायद ये होल्ड नहीं कर पाए बिजनेस, ये छोड़ देंगे। प्रॉब्लम जो है इनके पाम में वो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है लाइफ लाइन में प्रॉब्लम है। क्या है प्रॉब्लम? लाइफ लाइन छोटी है ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, लाइफ लाइन छोटी हो कुछ प्रॉब्लम नहीं आती है, लेकिन लाइफ लाइन सीधी या टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए। देखिए यहाँ पे लाइफ लाइन को अगर हम लोग ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे ये इस तरीके से टेढ़ा मेढ़ा चल रही है ना, सीधी हो रही है, कहीं पे कर्व ले रही है, फिर से कर्व ले रही है। अगर हम लोग बारीकी से ख्याल करेंगे तो देखिए क्या क्या कर्व ले रही है।
यहाँ पे जॉब के साथ शुरू हो रही है। ये दिखाती है बचपन और टीनेज इनका बहुत अच्छा नहीं रहेगा, अभी भी बीत नहीं रही है, टीनेज में ही है। उसके ऊपर बहुत सारे फ्रीक्वेंटली कट है मंगल रेखा की, जो हम देखते हैं कि हेल्थ इश्यूज आती है, इमोशनल प्रॉब्लम आ जाती है। तो एक तो है लाइफ लाइन में भरपूर कट है, राहु लाइन की कट बहुत सारी है, कहीं पे भी आप ऐसा जगह ही नहीं है जहाँ पे लाइफ लाइन में कट नहीं है। तो इतनी ज़्यादा कट मैंने ड्रॉ कर ली इसी इतनी सी छोटी जगह पे। तो लाइफ लाइन में एक तो है क्या, जो करंट निकलती है उसमें बार बार बाधाएं आती है, तो लाइफ लाइन की स्ट्रेंथ कमज़ोर वहीं पे हो रही है। दूसरी चीज़, ये लाइफ लाइन बिल्कुल राउंड शेप में है नहीं, ये यहाँ पे देखेंगे तो कर्व है थोड़ी सी, उसके बाद ये यहाँ पे यहाँ पार्ट देखिए अंदर की तरफ मुड़ रही है इस तरीके से। लाइफ लाइन होनी चाहिए इस तरीके से, हो रही है इस तरीके से, तो ये रॉन्ग टर्न है। उसके बाद देखिए जॉब की फॉर्मेशन है, इस पार्ट में जॉब की फॉर्मेशन है। और छोटी लाइफ लाइन में फॉर्क होना बहुत ही डैमेजेबल कंडीशन है जो इस लाइफ लाइन में है। बड़ी लाइफ लाइन हो, फॉर्क की साइन हो, टेशल की साइन हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। छोटी लाइफ लाइन हो और उसमें फॉर्क टेशल इस तरीके का साइन बने तो ये और लाइफ लाइन को कमज़ोर करती है। तो जब लाइफ लाइन कमज़ोर हो जाए तो क्या होती है, लाइफ लाइन है मेन लाइन हम लोगों की ज़िंदगी की एनर्जी के लिए। आप कुछ भी करिए, आप घूमने जाइए, आप खाना खाइए, आप आ, काम करिए, आप स्टडी करिए, हर जगह पे जो हम लोगों की चाहिए एक लाइफ एनर्जी चाहिए, हर जगह पे एक ऊर्जा चाहिए होती है। और ये ऊर्जा जो देती है हम लोगों को ज़िंदगी में, वो लाइफ लाइन देती है। सिर्फ हम लोगों की ज़िंदगी को बढ़ाती है और या घटाती नहीं है लाइफ लाइन। हर एक चीज़ में जो एनर्जी चाहिए होती है उसकी सप्लाई सोर्स है लाइफ लाइन, इसीलिए इसे लाइफ लाइन कहते हैं। लाइफ लाइन इसलिए नहीं कहते हैं कि इससे आप हम एज कैलकुलेशन करें कि इंसान कितने दिन तक जिएगा, कितने दिन तक मरेगा। अगर कोई Palmist करता है कि ये लाइफ लाइन की लेंथ को देख के एज प्रेडिक्ट करता है तो उसे पामिस्ट्री की ए बी सी डी भी पता नहीं है। ठीक है, कुछ किताब पढ़ा होगा, दो रुपए का रास्ते से किताब खरीद के पढ़ा होगा और उसकी प्रेडिक्शन कर रहा है यूट्यूब में आके। अगर कोई भी Palmist करता है, ओपन चैलेंज है मेरा उससे। तो ये है लाइफ लाइन। तो हर एक चीज़ में इनकी एनर्जी, जो लाइफ एनर्जी आती रहती है, हर एक चीज़ में हम लोग देखेंगे कि ये प्रॉब्लम हो रही है। ठीक है, तो यह क्या लाइफ थ्रेटनिंग है? हाँ, मैं कहूँगा कि हाँ। अगर इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं रखेंगे, इसकी जो शरीर के प्रति या हेल्थ के प्रति ज़्यादा ख्याल नहीं रखेंगे तो हो सकती है कभी कोई बड़ी बीमारी भी हो सकती है, होने के चांसेस काफ़ी हाई है कि बड़ी बीमारी हो सकती है। तो हमेशा इसकी सेहत के प्रति ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, किसी भी तरीके से इसकी सेहत में कोई प्रॉब्लम ना आ पाए। आएगा तो डॉक्टर से सलाह मशवरा करते रहिएगा। रेमेडी के लिए ज़रूर इसकी जो है एक्सरसाइज कराते रहिएगा, फिज़िकल एक्सरसाइज ज़रूर करानी चाहिए। लेफ्ट पाम में भी देखेंगे ना, एक ही पैटर्न है। लेफ्ट पाम की जो लाइफ लाइन है वो भी इसी तरीके का ही है, फॉर्क बनी हुई है। शॉर्ट लाइफ लाइन में फॉर्क बनना या टैशल बनना अच्छी बात नहीं है, ठीक है। लाइफ लाइन की एनर्जी जो है बीच में ये टूट जाती है। समझ लीजिए ना, इस तरीके से सोचिए, एक नदी आ रही है पर्वत से और उसे जाना है सागर की तरफ, ठीक है। यहाँ पे हम लोग सागर समझ सकते हैं। बीच में वो ख़त्म हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं, ये नदी शॉर्ट ही थी, लेकिन बीच में ये अगर, अगर अलग हो जाती है, बहुत सारी शाखाओं में टूट जाती है, तो यहाँ तक उसकी एनर्जी नहीं आएगी, यहाँ तक जो फोर्स है वो नहीं आएगा, बीच में ही इधर उधर वो एनर्जी हो चला जाएगा। तो यहाँ तक जब आ रही है ये मेन लाइफ लाइन ये वाली, यहाँ तक आने आते हुए इसमें एनर्जी नहीं रहती है, उतनी ज़्यादा करंट या फोर्स नहीं रहती है, जिनके कारण शॉर्ट लाइफ लाइन में फॉर्क या टेशल होना अच्छी नहीं होती है, एनर्जी बहुत कम रह जाती है। तो एक्सरसाइज करानी है, तीन मुखी रुद्राक्ष गले में धारण करवा दीजिएगा, हर दो तीन साल के अंदर चेंज करवाते रहिएगा, चांदी के साथ जड़वा के इसके गले में लॉकेट बना के बड़े साइज़ की तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करवा के रखिएगा, ठीक है। ये रेमेडी ज़रूर करिएगा। और एक चीज़ है स्टडी के लिए, अभी हर एक पेरेंट्स के लिए मैं ये रेमेडी कर रहा हूँ, दे रहा हूँ, फ्री में दे रहा हूँ, करिएगा। आपके बच्चे अगर पढ़ते हैं, थोड़ी सी भी पढ़ते हैं, तो उसमें रिज़ल्ट अच्छा मिलेगा। पहले जो आधा घंटा पढ़ के जो बच्चा जो याद करता था और एग्ज़ाम में जितना रिज़ल्ट करता था उससे बेहतर करेगा। इस रेमेडी से बच्चे ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, हाँ, लेकिन जो पढ़ेगा उसे याद रहेगा और एग्जामिनेशन हॉल में जाके ये अच्छी तरीके से ये जो है लिख पाएगा, जिनके कारण इनको मार्क्स या मार्क्स अच्छी आएगी और जितना पढ़ेगा याद भी रहेगा। हम लोग देख लेते हैं क्या करना है। ये वास्तु की रेमेडी है, ये ज़रूर करिएगा। आप उस घर को चूज़ कर लीजिए जिस घर में बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है। उस घर का जो ये साइड है, ये नॉर्थ साइड है, नॉर्थ साइड को मार्क कर लीजिए कौन सी तरफ नॉर्थ है। साउथ की एक साइड रहेगा, ईस्ट रहेगा उस घर का और वेस्ट रहेगा, राइट। बीच में एक कंपास रख लीजिए तो आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कि नॉर्थ किस तरफ है। ऐसा भी हो सकती है कि नॉर्थ का कांटा आपको इस तरीके यहाँ पे दिखाए, ये सेंटर दिखाए, मतलब इस पोजीशन में नॉर्थ की कांटा दिखाए, तो इस हिसाब से आप नॉर्थ साउथ इस तरीके से ढूंढ लीजिएगा। मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ तो यही हमेशा सेंटर सेंटर नॉर्थ रहेगा, ऐसा नहीं है, हर घर में नहीं रहता है। आप बीच में एक कॉम्पास रख लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि सेंटर नॉर्थ कैसा है। तो centre north, centre south, centre east, centre west आपको मिल गया है। अभी क्या करना है देख लीजिए, घर के जो कॉर्नर होते हैं वहाँ पे आपको साउथ और वेस्ट के कॉर्नर पे जाना चाहिए। कॉर्नर ढूंढ लिया आपने, साउथ वेस्ट का कॉर्नर ये वाली, अभी आप वेस्ट के सेंटर पॉइंट देखिए, मतलब वेस्ट का एक दीवार होगा, उस दीवार को बीच में हम लोग टू बीच में अगर भाग कर लेंगे तो उसका सेंटर पॉइंट मिल जाएगा, जो एक्सट्रीम वेस्ट होगा। एक्सट्रीम वेस्ट और साउथ वेस्ट की कॉर्नर की जो दीवार है, उस जगह से हम लोग उस दीवार को हम लोग फिफ्टी परसेंट में बांट देंगे। इसे कहते हैं साउथ वेस्ट वेस्ट। इस जगह को कहते हैं साउथ वेस्ट वेस्ट। यही पॉइंट है जहाँ पे बच्चों की किताब भी रखनी चाहिए, पढ़ाई की टेबल भी रखनी चाहिए और बच्चे वहाँ पे पढ़ेगा भी, उसकी सारे कॉपी, सारे किताब, हर एक चीज़ जो है यहाँ पर रहेगा। ये जो जगह है याद करने की जगह होती है, पढ़ाई की जगह होती है। इस जगह पे बैठ के अगर कोई भी बच्चा पढ़ेगा तो उसकी जो मेमोरी है, एक्सेप्टेबिलिटी है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। उतना ही पढ़ेगा, मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि यहीं पे बैठ के पढ़ेगा तो बहुत ज़्यादा पढ़ेगा, ऐसा नहीं है, पढ़ेगा उतना ही, लेकिन रिजल्ट जो है बढ़िया रहेगा और उसकी मेमोरी में भी याद हो जाएगा कि उसने क्या पढ़ा है। ठीक है, इस बात का ध्यान में रखिए, इस जगह पे आप पढ़ने दीजिएगा बच्चे को। और इस जगह पे ऐसा कोई भी मत चीज़ रखिएगा घर में जिससे कि बच्चे को पढ़ाई में डिस्टर्ब हो, जैसे कि आपका टीवी टेलीविज़न हो गया, ठीक है, कोई गेम, जो गेम आप नहीं चाहते कि बच्चे ना खेले, जैसे कि वीडियो गेम वगैरह हो गया, उस वो सारी चीज़ यहाँ पे नहीं रखनी है। यहाँ पे जो भी कुछ रखेंगे वो उनकी मेमोरी में आ जाएगी। अगर यहाँ पे टीवी रखेंगे तो टीवी की कार्टून ही उसे हमेशा याद रहेगा, ना ही पढ़ाई। इस बात का ध्यान रखिएगा। तो फिर से आ जाते हैं पाम में। पाम में और कुछ नेगेटिविटी भी है। क्या क्या नेगेटिविटी है? ये एडिक्शन लाइन, ये वाली एडिक्शन लाइन बहुत ही नेगेटिव है। इतने छोटे बच्चे के पाम में एडिक्शन लाइन अच्छी नहीं है, इस पाम में है। तो हो सकती है कि आजकल के बच्चे जो करते हैं मोबाइल गेम वगैरह में एडिक्शन आ जाती है, तो ऐसा कुछ एडिक्शन है तो उससे दूर भगाइएगा। अभी बात कर लेते हैं इसकी करियर के बारे में। पहले ही बता चुका हूँ कि गवर्नमेंट जॉब और प्रोफेशन इस दोनों में ही एक ढूंढने को बोलिएगा। जॉब करना है तो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन अर्ली एज से ही करवाते रहिएगा। क्यों? क्योंकि इनके जो लाइफ लाइन की एनर्जी लाइन कम है, तो ये बहुत ज़्यादा मेहनत कर नहीं पाएंगे फिजिकली भी, और बहुत ज़्यादा टेम्परमेंट भी नहीं रख पाएगा। तो इसके लिए गवर्नमेंट जॉब सेफ रहेगा, गवर्नमेंट जॉब जाएगी नहीं, एक ही जगह पे ये बैठे बैठे आराम से काम कर लेंगे, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो गवर्नमेंट जॉब ही इनको करवानी चाहिए। दूसरी जो बात है, इनकी फेथ लाइन जो है बहुत ही स्टार्टिंग जो है बहुत ही अर्ली एज से शुरू हो रही है, तो चौबीस पच्चीस की एज से ही इनको जॉब मिलने का चांस हाई रहेगा। लेकिन शुरुआत में जॉब बहुत अच्छी नहीं मिलेगी, इस बात का ध्यान में रखिएगा। कोई भी गवर्नमेंट जॉब हो इसको दे दीजिएगा। क्यों? शुरुआत अच्छी नहीं है, धीमी है, हल्की है, और उसके बाद एक जॉब की फॉर्मेशन है, ये वाली जो फॉर्मेशन है जॉब की फॉर्मेशन है। उसके बाद लाइन यहाँ तक टेढ़ी मेढ़ी डिफेक्टिव है, यहाँ से एक ब्रांच निकल के यहाँ तक जा रही है, मंगल की तरफ जा रही है, जो भी सारी चीज़ें ये सारे नेगेटिव है। तो करियर इनका अप एंड डाउन रहेगा, करीब करीब एज जब तक रहेगा इनका thirty two, thirty three, thirty three के बाद से जो है इनका फेथ लाइन बहुत ही स्ट्रॉन्ग जा रही है। तो थर्टी थ्री के बाद इनके करियर में अल्टीमेट सक्सेस मिलेगा। उससे पहले का जो करियर रहेगा वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं, हाँ काम मिल जाएगा, जॉब मिल जाएगा, लेकिन बहुत अच्छी नहीं। थर्टी थ्री के बाद से इनके करियर जो है स्मूथ रहेगा, सक्सेसफुल रहेगा। तो ये रही इस पाम की एनालिसिस। एक नई पाम लेकर बहुत जल्द आएंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। शुक्रिया आप लोगों का।